ठीक है बच्चों, अब आ जाते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, that is integrals of some particular functions. ठीक है, इसमें क्या करना है कि कुछ फंक्शंस है उसका इंटीग्रल जो है उसे हमें याद रखना है एज अ स्टैंडर्ड रिजल्ट। ठीक है, इसमें जो हमारा फर्स्ट इंटीग्रल हो गया वो हो गया इस integral of x square minus a square, one upon x square minus a square का इंटीग्रल किसके इक्वल होता है, one upon two a log of mod of x minus a upon x plus a plus c, इसके इक्वल होता है। इसे हमें याद रखना है एज अ स्टैंडर्ड रिजल्ट, ये स्टैंडर्ड रिजल्ट ही है। ठीक है, तो इसको एक बार हम लोग प्रूफ कर लेते हैं। प्रूफ में क्या करना है हमें, लेफ्ट हैंड साइड की हमारा integral of d x upon x square minus a square, denominator में क्या है, a square minus b square का फॉर्मूला लगा दे तो क्या हो जाएगा, d x upon x minus a into x plus c, ऐसे लिख लिया। ठीक है, अब जरा इसको तुम ध्यान से देखो, इसको क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, integral of x plus a, देखो ध्यान से, minus x minus a upon x minus a into x plus a d x, ऐसे लिख लिया। अब हमने देखो नेट न्यूमरेटर में क्या ऐड किया, न्यूमरेटर में हमने क्या ऐड किया, देखो ये x और ये x तो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे a है और ये माइनस ऑफ माइनस ए मिलके प्लस ए हो जाएगा, तो न्यूमरेटर में हमने क्या ऐड किया, टू ए ऐड किया। तो अगर हमने न्यूमरेटर में टू ए ऐड किया तो बैलेंस करने के लिए टू ए से डिवाइड भी करना होगा, तभी तो बैलेंस होगा, ऐसे तो नहीं है कि न्यूमरेटर में हम अपने मन से कुछ भी ऐड कर देंगे। तो अब ये हो गया हमारा बैलेंस। अब ऐसा क्यों किया इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा जब मैं पढ़ाऊंगा ना तुम्हें integral of partial fraction. Next जो हमारा टॉपिक है इंटीग्रल ऑफ पार्शियल फ्रैक्शन, जब उसको मैं पढ़ाऊंगा तो उसमें एक्सप्लेन करूंगा इस टाइप में मतलब आ, क्या हमारा मेथड लगता है या फिर हमारा क्या ट्रिक होता है इस टाइप को सॉल्व करने का, उसमें बताऊंगा तुम्हें नेक्स्ट सेक्शन में पार्शियल फ्रैक्शन में। ठीक है, अभी तो बस तुम देखते जाओ कि कैसे कर रहे हैं इसको हम इंटीग्रेट, प्रूफ कैसे कर रहे हैं। तो ये हो गया, नेक्स्ट टॉपिक में आएंगे, इसके बाद ही हमारा टॉपिक है। मैंने बताया था ना मेथड ऑफ इंटीग्रेशन में तीन टॉपिक है, एक तो इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन जो भी हमारा चल रहा है, दूसरा क्या है इंटीग्रेशन बाय पार्शियल फ्रैक्शन, और तीसरा क्या है इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। तो इंटीग्रेशन बाय पार्शियल फ्रैक्शन इसके बाद का टॉपिक है, उसमें हम लोग ये सब ट्रिक देखेंगे कि इसको हम मैनिपुलेट कैसे करते हैं, जो अभी मैंने यहाँ पे किया। इसके लिए क्या हो जाएगा वन अपॉन टू ए, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको लिख दिया हमने integral of x plus a, one upon two a को बाहर कर दिया, उसके बाद लिख लिया x minus a into x plus a d x, अलग अलग कर लिया। उसके बाद क्या लिखा x minus a upon x minus a into x plus a. ठीक है, यहां से क्या हो गया x plus ए और ये x plus ए कैंसिल, ये x minus ए और ये x minus ए कैंसिल, तो हमें क्या मिल गया one upon two a integral of one upon x minus a d x minus integral of one upon x plus a d x.
अच्छा, लॉग का इंटीग्रल क्या होता है, integral of one upon x d x, ये क्या होता है, ये होता है log of mod of x plus c, ये होता है ना। तो integral of one upon x minus a, या अगर ऐसे मैं बोलूँ a x plus b d x, मैंने x की जगह क्या रिप्लेस कर दिया, लीनियर फंक्शन, तो इसका इंटीग्रल क्या होगा, यहाँ भी x की जगह लीनियर फंक्शन डाल दो, a x plus b plus c, but जो x का कॉफिशिएंट है उससे डिवाइड करना होगा, ये तो हजारों बार बता चुका हूं मैं, ठीक है। तो वन अपॉन टू ए, इसका इंटीग्रल क्या होगा, one upon x minus a का इंटीग्रल क्या होगा, x minus ए तो हमारा एक लीनियर फंक्शन है ना, तो इसका इंटीग्रल क्या लिखेंगे, इसका इंटीग्रल लिखेंगे log of mod x minus a, but यहाँ पे x का कॉफिशिएंट क्या है वन, तो चाहो तो वन अपॉन वन लिख सकते हो, बट उसका कोई मीनिंग तो है नहीं, तो ये हो गया इसका इंटीग्रल। इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, log of mod of x plus a, और जब इंटीग्रल खत्म हो जाता है तो फाइनली सी ऐड कर देते हैं। फिर हमारे पास फॉर्मूला क्या है कि log of a minus log of b, ये क्या होता है, log of a upon b, ऐसे होता है ना, डिवाइड में आ जाता है, ये हमारा फॉर्मूला है, ठीक है। तो इसमें क्या ए का काम क्या कर रहा है, mod of x minus a, b का काम क्या कर रहा है, mod of x plus a, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, one upon two a log of mod of x minus a upon x minus mod of x plus a, ऐसे लिख सकते हैं, प्लस सी। फिर हमें एक मॉड का हमने हमें प्रॉपर्टी पता है, mod of a upon mod of b क्या होता है, एक मॉड में आ जाएगा mod of a by b, एक सिंगल मॉड में आ जाएगा, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन टू ए और लॉग, इसको एक सिंगल मॉड में कर लें, x minus a upon x plus a, mod of x minus a upon x plus a plus c, हो गया हेंस प्रूफ, यही हमारा आ गया, ठीक है। यहाँ से इसको ऐसे देखो, ये जो है ना ये ऐसे, ठीक है, ये तो मैंने ये लिखा है, ठीक है, ये हो गया फर्स्ट इंटीग्रल प्रूफ। अब आ जाते हैं बच्चों सेकेंड इंटीग्रल में। इंटीग्रल सेकेंड क्या है हमारे पास, integral of d x a square minus x square, ये किसके इक्वल होता है, one upon two a log of mod of a plus x upon a minus x plus c, इसके इक्वल होता है, ठीक है। अब देखो इसका प्रूफ देख लो, लेफ्ट हैंड साइड क्या है, d x upon a square minus x square, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, d x upon a minus x into a plus x, ऐसे लिख सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। A square minus b square का फॉर्मूला लग गया, ठीक है। अब यहाँ पे इसको मैं क्या करूँ कि फिर यहाँ पे मैं टेक्निक यूज़ कर रहा हूँ जो कि मैंने अभी बोला कि जो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है इंटीग्रेशन बाय पार्शियल फ्रैक्शन, उसमें हम लोग क्या करेंगे, इसको सीखेंगे। यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ कि वन अपॉन टू ए से टू ए से डिवाइड कर दिया और इसको मैंने ऐसे लिख लिया, इसको मैंने लिख लिया a plus x plus a minus x upon a minus x into a plus x, ऐसे लिख लिया। ऐसे करने से क्या हमारा इंटीग्रल बैलेंस है, देखो ये x और ये x plus x और माइनस x तो कैंसिल हो गया, यहाँ पे क्या होगा a plus a two a और यहाँ पे टू ए डिवाइड होके ये भी कैंसिल हो जाएगा, तो सेम ये आ जाएगा। इसका मतलब कि this is equals to this, ठीक है। अब इसको हमने क्या किया, वन अपॉन टू ए है, ये इंटीग्रल है, इसको मैं लिख सकता हूँ a plus x upon a minus x, अलग अलग कर लिया, ये क्या हो जाएगा a plus x plus a minus x upon a minus x into a plus x, ऐसे अलग अलग कर लिया डी एक्स। अब देखो ये ए माइनस एक्स कैंसिल हो गया, ए प्लस एक्स कैंसिल हो गया, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा वन अपॉन टू ए, इसको हम क्या लिख सकते हैं integral of a minus x d x, ठीक है, अलग अलग कर लिया इसको, यहाँ पे ये कैंसिल हो गया, plus integral of one upon a plus x d x, ऐसे लिख लिया, वन अपॉन टू ए आ गया। अब इसका क्या होता है value, log again log mod a minus x, but यहाँ पे ध्यान रखना है ये बात कि x का यहाँ पे कॉफिशिएंट क्या है माइनस वन, तो वन अपॉन माइनस वन ये करना पड़ेगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। प्लस क्या होगा ये log mod a plus x, x का कॉफिशिएंट क्या वन, तो इसको ऐसे ही रहने दिया, प्लस सी कर दिया, ठीक है। तो ये हमें क्या मिल गया one upon two a, one upon minus one is minus log mod a minus x plus log mod a plus x, ऐसे हो गया ना। चलो एक स्टेप और लिखता हूँ, वन अपॉन टू ए, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ log mod a plus x minus log mod a minus x plus c. अब फिर ये आ गया log a minus log b का, अभी फॉर्मूला बताया क्या होगा लॉग ए बाई बी। क्या हमारे पास फाइनल क्या मिल रहा हमें one upon a square minus x square का इंटीग्रल क्या मिल रहा हमें, अभी तक हमें मिला one upon two a log a mod a plus x minus log mod a minus x plus c, ये किसके इक्वल हो गया वन अपॉन टू ए, ये हो गया लॉग ए, ए की जगह ए प्लस एक्स, माइनस है ना तो डिवाइड में आ जाएगा, ये क्या हो जाएगा a minus x plus c. फिर हमने क्या पढ़ रखा है कि अगर mod a mod of a upon mod of b, ये क्या हो जाएगा mod of a by b, ऐसे हो जाएगा। इस रिजल्ट को यूज करेंगे तो क्या हो गया one upon two a log एक मॉड में आ जाएगा, ये हो जाएगा a plus x upon a minus x plus c. तो हो गया फाइनल प्रूफ हमें, integral of d x upon a square minus x square. ठीक है, ये हो गया, देख लो। ठीक है, ये हमारा प्रूफ हो गया, हेंस प्रूफ। ये तो हो गया बच्चों हमारा सेकेंड इंटीग्रल। अब आते हैं थर्ड इंटीग्रल पे। ठीक है, थर्ड इंटीग्रल क्या हमारा d x upon x square plus a square, इसका इंटीग्रल ये किसके इक्वल होता है one upon a tan inverse x upon a plus c. अब इसको प्रूफ करते हैं। इसमें क्या हमें लेफ्ट हैंड साइड क्या है x square plus a square. इसमें हम क्या करते हैं, put x is equals to a tan theta. अब तुम बोलोगे कि ए टेन थीटा कहाँ से आया दिमाग में, तो इसके लिए क्या है कि तुम ऐसे देखो, अगर हमने x का value a tan theta put किया ना तो x square क्या होगा, a square tan square theta. तो ए स्क्वायर कॉमन लेंगे तो one plus tan square theta क्या बन जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा। ठीक है, और यहाँ पे अगर इसको मैं ना x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करता हूँ तो x का डेरिवेटिव x के रेस्पेक्ट में वन होगा। a tan theta को अगर तुम x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे तो पहले tan theta को किसके रेस्पेक्ट में करना होगा, थीटा के रेस्पेक्ट में। चेन रूल तो यही बोलता है ना कि पहले इसको थीटा के रेस्पेक्ट में करो फिर थीटा को x के रेस्पेक्ट में करो। तो tan theta का डेरिवेटिव थीटा के रेस्पेक्ट में क्या होगा, सेक स्क्वायर थीटा। ठीक है, और थीटा का डेरिवेटिव x के रेस्पेक्ट में d theta upon d x, d x को लेफ्ट हैंड साइड में ले आओ तो डी एक्स क्या हो जाएगा, a sec square theta into d theta. अब तुम देखते चलो, अब डी एक्स की जगह क्या लिख सकते हैं, a sec square theta into d theta, ये लिख सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे हमारे पास x की जगह हमने क्या पुट किया, ए टेन थीटा का ए टेन थीटा पुट किया तो इसका होल स्क्वायर हो जाएगा प्लस ए स्क्वायर हो गया। तो यहाँ से हमें क्या मिला, a sec square theta upon ये क्या हो गया, a square tan square theta plus a square, और ये हो गया डी थीटा।
A sec square theta, और यहां से ना ए स्क्वायर कॉमन ले लिया तो ये क्या बन गया tan square theta plus one. अब देखो बेनिफिट क्या हुआ, x को a tan theta मानने से क्या हुआ कि हमने dx को क्या लिख दिया, a sec square theta d theta ऐसे लिख दिया। अब यहां से क्या हो गया, tan square theta plus one किसके इक्वल हो गया, सेक स्क्वायर थीटा के इक्वल हो गया, because sec square theta is equals to one plus tan square theta. तो ये और ये कैंसिल हो गया, एक ए भी कैंसिल हो गया, तो फाइनल हमें क्या मिला, फाइनल हमें मिला, फाइनल हमें जो dx upon क्या था, x square plus a square. यहां से हमें देखो वन अपॉन ए, यहाँ पे एक ए बचा डिनोमिनेटर में, तो जिसको हमने बाहर कर दिया वन अपॉन ए बोल दिया, और यहाँ क्या बचा, कुछ भी नहीं बचा तो वन बचा। ये सेक स्क्वायर थीटा ब्रैकेट में है ना, one plus tan square theta cancel हो गया। तो अब वन का डेरिवेट इंटीग्रल क्या होगा थीटा के रिस्पेक्ट में, थीटा होगा, तो ये हो गया one upon a theta, integral खत्म हो गया तो सी ऐड कर दिया। अब हमने क्या एज्यूम किया था, x को क्या एज्यूम किया था, x को ए tan theta बोला था ना, तो tan theta क्या हो गया यहाँ से, tan theta हो गया x upon ए, तो थीटा क्या हो गया tan inverse x upon a. Inverse trigonometric तो फंक्शन पढ़ रखा होगा तभी ये पढ़ रहे हो इंटीग्रल, तो थीटा क्या हो जाएगा tan inverse x upon a. तो फाइनल हमें क्या मिल गया वन अपॉन ए, थीटा की जगह हमने क्या डाला tan inverse x upon a plus का सी। तो फाइनल हमें क्या मिल गया d x upon x square plus a square is equals to one upon a tan inverse x upon a plus का सी। ये स्टैंडर्ड रिजल्ट है, याद रखना है। अब आ जाओ बच्चों फोर्थ में। फोर्थ में क्या है, fourth result, total six results है। फोर्थ देख लेते हैं, root under x square minus a square, ये किसके इक्वल होता है, log of mod of x plus root under x square minus a square plus c. ये स्टैंडर्ड रिजल्ट है, याद रखना है इसको, समझ लो, ठीक है। इसमें हमने क्या किया कि प्रूफ देखो क्या, dx upon root under x square minus a square. इसमें भी हमने क्या किया कि x को a sec theta मान लिया। A sec theta मानने से क्या बेनिफिट हुआ ये देख लो, x को हमने मान लिया a sec theta, तो x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा वन, ये तो a, पहले इसे किसके रेस्पेक्ट में करना होगा, सेक थीटा को किसके रिस्पेक्ट में करना होगा, थीटा के रिस्पेक्ट में, और फिर थीटा को एक्स के रिस्पेक्ट में, क्योंकि इस पूरे इक्वेशन को हम एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, तो एक्स का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में तो वन हो गया। अब सेक थीटा को पहले हमने थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया, फिर थीटा को एक्स के रिस्पेक्ट में किया, तो ये तो वन हो गया। ए सेक थीटा का इंटी डेरिवेटिव क्या होगा, sec theta into tan theta, और यहाँ से एक dx को इधर ले गए तो ये हो गया हमारा dx और ये हो गया d theta. ठीक है, आ रही है बात समझ में? तो dx को क्या लिख सकते हैं, a sec theta into tan theta into d theta. अब ये रूट के अंदर x की जगह हमने क्या माना है, a sec theta minus a square. तो ये क्या हो गया फाइनली, ये हो गया a sec theta into tan theta into d theta. इस स्क्वायर रूट के अंदर ए स्क्वायर कॉमन ले लिया, तो ये क्या हो गया, sec square theta minus one, ऐसा हो गया। अब sec square theta minus one को हम क्या लिख सकते हैं, sec square theta minus one होगा, ये किसके इक्वल होगा, इसको देख लो tan theta के इक्वल होगा। तो ये क्या हो गया, a sec theta into tan theta into d theta. ये ए स्क्वायर और स्क्वायर रूट कैंसिल होके यहाँ तो ये आ गया, और सेक स्क्वायर स्क्वायर रूट के अंदर क्या होगा, sec square theta minus one tan square theta, उसका स्क्वायर रूट क्या हो गया, tan theta. ठीक है, अब ये tan theta ये tan theta cancel हो गया, ठीक है, और यहाँ से क्या हो गया, ये ए और ये भी ए कैंसिल हो गया, तो फाइनल हमें क्या मिला, integral of sec theta d theta. हम किसे अभी कर रहे हैं इसको, integral of d x upon root under x square minus a square, ये किसके इक्वल मिला हमें, integral of sec theta tan theta, sorry sec theta d theta. अब सेक थीटा का जो इंटीग्रल है वो स्टैंडर्ड रिजल्ट है। सेक थीटा का इंटीग्रल क्या होता है, log of mod of sec theta plus tan theta, इसका इंटीग्रल क्या होता है, सेक एक्स का इंटीग्रल क्या होता है, ये तो स्टैंडर्ड रिजल्ट है, ये किसके इक्वल होता है, log of mod of sec x plus tan x plus c. तो इस रिजल्ट को हम यूज करेंगे। यहाँ पे x की जगह क्या थीटा है, तो इसको क्या लिख सकते हैं, log of mod of sec theta plus tan theta जब इंटीग्रल खत्म हो गया तो एक सी ऐड कर दिया। अब हमने क्या एज्यूम किया था, यहाँ पे देखो हमने क्या एज्यूम किया था, x को क्या बोला था, ए सेक थीटा। तो x हमारा क्या हमने एज्यूम किया है, x को हमने एज्यूम किया ए सेक थीटा। तो यहां से क्या हो जाएगा, क्योंकि हम आंसर जो देंगे वो किस में देंगे, x में देंगे, थीटा तो वेरिएबल हमने खुद से इंट्रोड्यूस किया है ना, तो थीटा में तो आंसर दे नहीं सकते। तो जो भी थीटा उसको हमें किस में कन्वर्ट करना होगा, x में कन्वर्ट करना होगा। तो हमने x को क्या अज्यूम किया, ए सेक थीटा। तो यहां से सेक थीटा किसके इक्वल हो गया, x upon ए के। तो इसका मतलब है सेक थीटा, इस सेक थीटा की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, x upon ए। और tan theta किसके इक्वल होता है, root under sec square theta minus one, ये किसके इक्वल होता है, tan theta, यही होता है ना। देख लो इसको अगर स्क्वायरिंग करोगे तो क्या हो जाएगा, tan square theta is equals to sec square theta minus one. तो यहाँ से सेक स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, one plus tan square theta. ठीक है, इसको मैंने क्या लिख दिया, लॉग मॉड सेक थीटा को क्या लिख सकते हैं, x upon a plus tan theta को क्या लिख सकते हैं, root under sec square theta minus one, ऐसे लिख सकते हैं, मॉड प्लस सी। अब ये हो गया log mod x upon a plus root under sec theta क्या हमारा x upon ए, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे x upon ए डालो, चलो का whole square minus one mod plus c, ये क्या हो जाएगा log mod x upon a, अंदर एल सी एम ले लो तो क्या हो जाएगा x square minus a square upon a square plus c, log mod x upon a, इसको अलग अलग स्क्वायर रूट कर लो, x square minus a square. अब ये ए स्क्वायर का स्क्वायर रूट क्या होगा, ए प्लस सी। अब एल सी एम ले लो, लॉग ये क्या होगा, x plus root under x square minus a square upon a plus c. ठीक है, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब तुम ऐसे देखो, ये क्या लिखा है, लॉग ए अपॉन बी के फॉर्म का है, जहां पे ये पूरा किसका काम कर रहा है, ए का काम कर रहा है, ये किसका काम कर रहा है, बी का काम कर रहा है। तो ये किस फॉर्म का है, लॉग ए अपॉन बी। हमने ऐसे पढ़ा है कि लॉग ए अपॉन बी किसके इक्वल होगा, log a minus log b. यहाँ पे ए का काम क्या कर रहा है, x plus root under x square minus a square, और बी का काम क्या कर रहा है, ए। तो इसमें अगर ये वाला फॉर्मूला यूज कर लिया, ये फॉर्मूला यूज कर लिया तो हमें क्या मिलेगा, लॉग ए, ए की जगह क्या है, x plus root under x square minus a square minus b की जगह क्या है, ए, तो ये हो जाएगा ए प्लस सी। ठीक है, Final हमें क्या मिल गया, फाइनल अभी हमें किसको सॉल्व कर रहे हैं, dx upon root under x square minus a square को। ये हमें क्या मिला है, log mod x plus root under x square minus a square minus log a plus c। ठीक है, इसको क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, log of mod of x plus root under x square minus a square plus c minus log a। कोई प्रॉब्लम है? कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बताओ c क्या हमारा, c तो कांस्टेंट है, एंड log a क्या है, log a भी कांस्टेंट है। क्यों कांस्टेंट है? Because a constant है, a constant है तो log of a constant है, तो ये पूरा कांस्टेंट लिखा हुआ है। तो कांस्टेंट को तो हम कुछ भी नाम दे सकते हैं, कांस्टेंट को हम सी वन सी टू कुछ भी बोल सकते हैं। इसका मिला इसका मतलब क्या हुआ, इसको मिलाकर हम क्या बोल सकते हैं, c बोल सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये क्या हो गया, log mod x plus root under x square minus a square, इस पूरे को ब्रैकेट को हमने c बोल दिया, किसके इक्वल हो गया, dx upon root under x square minus a square के। तो ये हमारा फोर्थ रिजल्ट भी हो गया प्रूफ, याद रखना है। फिफ्थ रिजल्ट पे आ जाओ। फिफ्थ रिजल्ट क्या है, dx upon root under a square minus x square. ये किसके इक्वल होता है, ये इक्वल होता है sine inverse x upon a plus c. इसी साइन को देख के हमें क्या मतलब, साइन इनवर्स को देख के हमें क्या फीलिंग आनी चाहिए कि यहाँ पे x को क्या मान ले हम, a sine theta, x को क्या मान ले, a sine theta, तो उससे काम चल जाएगा। अब तुम बोलोगे कि x को क्यों मान ले a sine theta, तो उससे बेनिफिट क्या होगा, जब तुमने x को a sine theta माना ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, a square sine square theta, तो a square common लोगे तो one minus sine square theta, जिसको तुम क्या लिख सकते हो, कॉस स्क्वायर थीटा। ठीक है, ये सब सोचना पड़ेगा। जैसे तुमने अगर ऐसे डिनोमिनेटर में सोचा वन अपॉन रूट अंडर, यहाँ पे ए एक्स की जगह ए साइन थीटा माना, तो ये क्या हो गया, a square sine square theta. अब यहाँ पे क्या होगा डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर की बात कर रहा हूँ, ए स्क्वायर कॉमन ले लिया तो one minus sine square theta, तो ये क्या हो जाएगा डिनोमिनेटर में a square cos square theta, तो डिनोमिनेटर क्या बन जाएगा, डिनोमिनेटर बन जाएगा ए कॉस थीटा। और हमने x को क्या माना है, ए साइन थीटा। अब अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूं x के रिस्पेक्ट में तो क्या हो जाएगा, one is equal to a cos theta, और ये क्या होगा d theta upon d x, तो डी एक्स क्या हो जाएगा, a cos theta d theta. ये कहाँ जाएगा, ये डिनोमिनेटर में आ जाएगा ए कॉस थीटा, ये न्यूमरेटर में, तो cos theta cos theta cancel हो जाएगा। मतलब ये तुम्हें दिमाग में इतने सारे स्टेप्स रखने होंगे, पुट करने से ना, सब्स्टिट्यूट करने से पहले दिमाग में ये सारे स्टेप्स रखने होंगे। मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया कि सब्स्टिट्यूशन का कोई फॉर्मूला नहीं है, किस फॉर्मूले से हम सब्स्टिट्यूट करें, ये सिर्फ हिट एंड ट्रायल है और प्रैक्टिस है या फिर बोलो एक्सपीरियंस है।
हाँ, अब इसके बाद जो हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे वो क्या पढ़ेंगे, इंटीग्रेशन यूजिंग पार्शियल फ्रैक्शन। उसका फॉर्मूला है, उसमें बताया जाएगा कि ये स्टेप फॉलो करो, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, आ, ये इंटीग्रल सॉल्व हो जाएगा। बट इसका कोई फॉर्मूला नहीं, यहाँ तो सिर्फ लॉजिक काम आएगा, लॉजिक या फिर तुम ऐसे कह सकते हो हिट एंड ट्रायल, एक्सपीरियंस काम आएगा, या प्रैक्टिस, जितना प्रैक्टिस करोगे क्लियर हो जाएगा। अगर मान लो इस क्वेश्चन को ना तुम्हें सॉल्व करने के लिए दिया होता तो इसको देख के भी हिंट हमें पता चल रहा है कि साइन इनवर्स है, इसका मतलब कोई साइन थीटा कुछ मान के चलना होगा। तो यहाँ पे अगर हमने x को a sine theta माना तो ए स्क्वायर कॉमन हो जाएगा, one minus sine square theta which is cos square theta. तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसका प्रूफ देख लो। प्रूफ हमारे पास क्या इंटीग्रल है, root under a square minus x square. इसमें हमने क्या किया कि put x is equals to a sine theta, x को हमने ए साइन थीटा मान लिया, x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया तो x का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में वन, ए साइन थीटा को पहले थीटा के रिस्पेक्ट में करोगे तो ये हो गया कॉस थीटा, फिर थीटा को x के रिस्पेक्ट में करोगे तो d theta upon d x, d x को लेफ्ट हैंड साइड में ले आओ तो d x is equal to a cos theta d theta. इसका मतलब है डी एक्स की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, a cos theta d d theta, और उसके बाद हमने डी एक्स की जगह लिख लिया a cos theta d theta, ऐसे लिख लिया। अब root under a square x की जगह हमने क्या माना है, x को ए साइन थीटा, तो ये क्या हो जाएगा ए साइन थीटा का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा a cos theta d theta upon root under, ये हो गया a square minus a square sine square theta, ऐसे हो गया। ये हो गया हमारा a cos theta d theta. अब ये रूट है ना, अंदर में ए स्क्वायर कॉमन लिया तो ये क्या हो गया one minus sine square theta, ठीक है। अब तुम ऐसे देखो, इसको आगे करते हैं नेक्स्ट पेज में, इसको आ जाते हैं। फिर क्या होगा ये integral of d x upon root under a square minus x square, हमें क्या मिला अभी a cos theta upon root under a square one minus sine square theta d theta. ये किसके इक्वल हो गया a cos theta root under, अच्छा रूट हटा देते हैं तो रूट हटा देते हैं तो क्या मिल जाएगा ए स्क्वायर का root a, one minus sine square theta अंदर क्या बनेगा ये cos square theta, cos square theta का रूट कॉस थीटा, और ये क्या हो जाएगा डी थीटा। अब देख लो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर तो बिल्कुल सेम आ गया, इसका क्या मतलब हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। तो इससे हमें क्या मिला, one into d theta. One का डेरिवेटिव थीटा के रिस्पेक्ट में क्या होगा, थीटा। वन का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में, डेरिवेटिव बोल रहा हूँ सॉरी, इंटीग्रल एक्स के रिस्पेक्ट में क्या होता है, एक्स प्लस सी। तो वन का इंटीग्रल थीटा के रिस्पेक्ट में क्या होगा, थीटा प्लस सी। तो ये क्या हो जाएगा, थीटा प्लस सी। अब हमने क्या माना है, एक्स को क्या माना है, ए साइन थीटा। तो यहां से साइन थीटा क्या होगा, साइन थीटा होगा एक्स अपॉन ए। तो थीटा क्या होगा, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से sine inverse x upon a, बस पुट कर दिया। तो इसकी जगह लिखा हमने sine inverse x upon a और प्लस सी कर दिया। ये हमारा प्रूफ हो गया, प्रूफ हो गया ना, d x upon root under a square minus x square is equals to sine inverse x upon a plus का सी। ठीक है, ये कौन सा रिजल्ट हो गया हमारा प्रूफ, रिजल्ट नंबर फाइव। अब आ जाओ रिजल्ट नंबर सिक्स में। रिजल्ट नंबर सिक्स क्या है, d x upon root under x square plus a square, ये किसके इक्वल होता है, log of mod of x plus root under x square plus a square plus c, इसके इक्वल होता है। इसमें क्या करोगे, फिर वही चीज सब्स्टिट्यूशन करेंगे, सॉल्यूशन नहीं प्रूफ। क्या प्रूफ करना है, d x upon root under x square plus a square. इसमें हम क्या करेंगे कि फिर x को हम लोग मान लेंगे ए टेन थीटा। x को ए टेन थीटा मानने से बेनिफिट क्या होगा, यहाँ क्या हो जाएगा ए स्क्वायर। देखो कितना सोचना होता है मतलब सब्स्टिट्यूशन करने से पहले। अगर हम लोग न्यूमरेटर की बात कर रहे हैं, न्यूमरेटर को देखो, न्यूमरेटर में क्या लिखा है, root under x square plus a square, x square plus a square. अगर हमने x को मान लिया ए टेन थीटा, तो यहां पे क्या हो जाएगा, root under a square tan square theta, a square common ले लिया तो one plus tan square theta. तो ये ये डिनोमिनेटर की बात कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा a square sec square theta denominator में, तो डिनोमिनेटर में हो गया ए सेक थीटा। ठीक है, ये तो हो गया डिनोमिनेटर में, और हमने x को ए टेन थीटा माना है, तो अब इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूं तो डी थीटा किसके इक्वल होगा, ए टेन थीटा का क्या होता है sec square theta d theta, ऐसे हो जाएगा, डी एक्स इक्वल हो जाएगा डी थीटा के। अब देखो एक सेक थीटा कैंसिल हो जाएगा, ऊपर बच जाएगा, ये तो न्यूमरेटर आया ना, ये तो न्यूमरेटर में जाएगा, ये डिनोमिनेटर है, तो देखो क्या होगा, एक सेक थीटा कैंसिल होगा, ए कैंसिल होगा, तो ऊपर न्यूमरेटर में क्या बच जाएगा सेक थीटा, और सेक थीटा का इंटीग्रल हमें पता है, तो बस काम बन गया हमारा।
तो यहाँ पे हम लोग क्या करें, put x is equals to a tan theta. अगर हमने x को a tan theta माना, फिर इसको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया, ठीक है, या तुम x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो या फिर तुम थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो, एक ही बात है, एक ही रिजल्ट आएगा। अगर थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हो तो यहाँ हो जाता है dx upon d theta a, और tan theta का डेरिवेटिव थीटा के रिस्पेक्ट में क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा। अब तुम यहाँ से क्या करो, डी थीटा को राइट हैंड साइड पे ले जाओ, तो dx किसके इक्वल हो गया, a sec square theta d theta, इसके इक्वल हो गया। मतलब dx की जगह हम क्या पुट कर सकते हैं, a sec square theta into d theta. अब dx की जगह हमने लिख दिया a sec square theta into d theta, ऐसे लिख दिया, अपॉन रूट अंडर x की जगह हमने क्या पुट किया, a tan theta ये होल स्क्वायर आ गया, और ये क्या हो गया, प्लस ए स्क्वायर, ऐसा हो गया। तो कहाँ थे हम लोग अभी, dx upon root under x square plus a square, इसको हमने क्या लिख लिया, क्या आ रहा है हमारे पास, a sec square theta d theta upon root under a square tan square theta plus a square. तो ये किसके इक्वल हो गया, a square sec square theta d theta, square root में ए स्क्वायर हमने कॉमन ले लिया तो क्या हो गया, tan square theta plus one, ये हो गया a square sec square theta d theta. अब tan square theta plus one का वैल्यू क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा, तो इसकी जगह क्या लिख सकते हो, सेक स्क्वायर थीटा, और यहाँ क्या ए स्क्वायर, पूरे पे स्क्वायर रूट, तो क्या हो जाएगा ए सेक थीटा। अब एक ए तो कैंसिल हो गया, ठीक है, एक ए हमारा ए स्क्वायर नहीं है, this is a, ठीक है, तो ए कैंसिल हो गया हमारा। अब एक सेक थीटा भी कैंसिल हो गया, तो हमें क्या मिला, integral of sec theta d theta. अब ये तो स्टैंडर्ड रिजल्ट है, ये क्या होता है, log mod sec theta plus tan theta plus c, ऐसे होगा, ठीक है। सेक थीटा ये तो स्टैंडर्ड रिजल्ट है ना, तो लॉग, अब देखते हैं सेक थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे हमने क्या माना है, x को क्या माना है, ए tan theta. तो एक काम करते हैं, यहाँ पे हमने x को माना है ए tan theta, तो यहाँ से tan theta क्या हो गया, एक्स अपॉन ए। ये तो इस tan theta की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक्स अपॉन ए, बट ये तो खत्म हो गया। हाँ ठीक है, इस tan theta की जगह क्या लिख सकते हैं, एक्स अपॉन ए। अब सेक स्क्वायर थीटा किसके इक्वल होता है, सेक स्क्वायर थीटा होता है ना, ये फॉर्मूला हमें पता है, one plus tan square theta. तो सेक थीटा किसके इक्वल होगा, root under one plus tan square theta के इक्वल होगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे सेक थीटा को मैंने क्या लिख दिया, root under one plus tan square theta, tan theta में कन्वर्ट कर दिया और ये tan theta रहने दिया। ऐसा क्यों किया, because हमें tan theta का वैल्यू पता है एक्स अपॉन ए, पता है ना। अब यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। तो ये क्या हो गया, log of mod of root under one plus tan square theta क्या हो गया, one plus x upon a का होल स्क्वायर प्लस इस tan theta की जगह हमने क्या लिखा, x upon a plus c लिख दिया। तो ये क्या हो गया, लॉग ऑफ मॉड ऑफ क्या हो गया, root under a square plus x square upon a square plus x upon a plus c. ठीक है, ये हो गया लॉग ऑफ मॉड ऑफ, इसको हम क्या लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे a square plus x square, अलग अलग दोनों पे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर पे स्क्वायर रूट ले लिया, तो root under a square root under a square क्या होगा, a plus x upon a plus c, ऐसे लिख लिया। इसको हम क्या लिख सकते हैं, लॉग ऑफ एल सी एम ले लिया तो क्या हो गया, root under a square plus x square plus x upon a plus c. अब ये फिर किस फॉर्मेट में आ गया, log a upon log b, तो log a upon log b क्या होता है, log a minus log b। अभी सेम किया हमने, ये लॉग वाला फॉर्मूला यूज किया पिछले क्वेश्चन में, तो ये हो गया वन ट्वेंटी टू। तो फाइनली हमें क्या मिल रहा है, integral of d x upon x square plus a square. ये किसके इक्वल मिला हमें, ये इक्वल मिल गया हमें log mod root under a square plus x square plus x का mod minus log of a plus c. इसको हमने क्या लिख लिया, log of mod of root under a square plus x square plus x plus, इसको हम लिख सकते हैं c minus log of a। अब ये फिर हमारा एक कांस्टेंट हो गया, ऐसे कर सकते हैं ना, c minus log a, a हमारा कांस्टेंट है तो लॉग ए कांस्टेंट है, c हमारा कांस्टेंट है तो दो कांस्टेंट का डिफरेंस कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट को तो हम कुछ भी बोल सकते हैं, दोबारा c भी बोल सकते हैं। तो ये क्या हो गया, log of mod root under a square plus x square plus x plus c. तो हो गया finally d x upon root under x square plus, यहाँ पे रूट है बच्चों, यहाँ पे रूट है, x square plus a square किसके इक्वल हो गया, लॉग मॉड, इस x को इधर लिख लो, ये क्या हो गया, x square plus a square plus c. ठीक है, ये हमारा हो गया I think six result. ठीक है, याद रखना है बिल्कुल एज अ स्टैंडर्ड रिजल्ट।
ठीक है, अब आ जाते हैं हम लोग ने कर लिया कितने सिक्स रिजल्ट हमने देख लिया, अब सेवन्थ रिजल्ट देखते हैं। रिजल्ट नहीं है टू फाइंड, चलो एक काम करते हैं, सारे जो फॉर्मूलाज है ना उसको वन बाय वन एक बार लिख लेते हैं। पहला रिजल्ट क्या है हमारे पास जो हमें याद रखना है, जो एज अ स्टैंडर्ड रिजल्ट है, वो क्या हमारा फर्स्ट रिजल्ट, फर्स्ट रिजल्ट है हमारा d x upon x square minus a square, ये किसके इक्वल है, one upon two a log of mod of x minus a upon x plus a plus c. ठीक है, सेकेंड रिजल्ट क्या है हमारे पास, integral of d x upon root under a square minus x square, ये किसके इक्वल हो गया, one upon two a log of mod of a plus x upon a minus x plus c. तीसरा हमारा क्या हो गया result, integral of d x a square plus x square, a square plus x square बोलो या x square plus a square बोलो, एक ही बात है, x square plus a square, ये किसके इक्वल हो गया, one upon a tan inverse x upon a plus c. ये हो गया तीन रिजल्ट। फोर्थ रिजल्ट क्या हमारा, integral of root under x square minus a square is equals to log mod x plus root under x square minus a square plus c. और फिफ्थ रिजल्ट हो गया हमारा integral of d x upon root under a square minus x square, ये होगा sine inverse x upon a plus c. और सिक्स जो हो गया हमारा वो हो गया d x upon root under x square plus a square, ये इक्वल हो गया log of mod of x plus root under x square plus a square plus c. बच्चों ये सेवन रिजल्ट है ना, बिल्कुल याद होना चाहिए। अगर याद नहीं होगा तो आगे का काम नहीं चलेगा, फिर आगे के जो एक्सरसाइज है ना वो सॉल्व नहीं होंगे। ये बिल्कुल याद होना चाहिए। याद कैसे करोगे वो बता रहा हूँ। जैसे x square minus a square है ना, तो इसको तुम्हें ऐसे याद रखना है। अगर तुम डिनोमिनेटर में क्या है x square minus a square, अगर तुम इसको a square minus b square वाला फॉर्मूला यूज करोगे तो क्या होगा, x minus a into x plus a, तो ऊपर आ जाएगा एक्स माइनस ए, लॉग में नीचे आ जाएगा एक्स प्लस ए। इसमें अगर तुम फॉर्मूला यूज करोगे a square minus b square का तो क्या होगा, a minus x a plus x. तो तुम्हें याद रखना होगा कि ऊपर प्लस का आएगा नीचे माइनस का आएगा, मतलब a plus x upon a minus x, ये दोनों लॉग में आएगा। अब a square plus x square याद रखो one plus a one upon a tan inverse x upon a, ठीक है।
ये भी याद होगा, थर्ड याद करना होगा। फोर्थ में क्या है, जब ये तो तीन एक टाइप का था, ये तो एक टाइप का था, किसी में स्क्वायर रूट इन्वॉल्व नहीं था, ठीक है। ये तीन एक टाइप का है, तीनों के डिनोमिनेटर में स्क्वायर रूट है, ठीक है। तो इसमें क्या है, एक स्क्वायर रूट, ये वाला याद रखो कि एक टाइप का, मतलब इसमें sine inverse x upon a plus c है, ठीक है। इस दोनों में साइन का काम नहीं है। इसमें क्या लॉग जो स्क्वायर रूट है ना वो सेम स्क्वायर रूट यहाँ पे दिखेगा, बट एक एक्स ऐड हो जाएगा। यहाँ पे जो स्क्वायर रूट है यहाँ पे सेम वो स्क्वायर रूट दिखेगा, बट एक एक्स ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा सिक्स रिजल्ट हो गया। अब क्या है कि कुछ स्पेशल टाइप के इंटीग्रल है, उसको हम कैसे इवेलुएट करेंगे वो हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।